जय हिंद, कैसे हैं आप? स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Gyan_शाला में। दोस्तों, आपको सबसे पहले आपको बधाई और साथ ही साथ आपके आगे आने के लिए शुभकामनाएँ। पूछो क्यों? तो आपको जानकर खुशी होगी कि हमने Ncert Science Series का क्लास 6 और 7 दोनों पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है और इसके अंतर्गत हमने ओल्ड एनसीईआरटी और न्यू एनसीईआरटी दोनों को कवर किया है। अगर आप इस सीरीज को कंटिन्यू देख रहे हैं तो एक समय में जैसे जैसे ये क्लास आगे बढ़ते जाएंगे अपने आप को उन सभी से बेहतर आप पाओगे जो एनसीईआरटी की बुक अब तक नहीं पढ़े हैं। तो मैं फिर से गुजारिश करता हूं और आगे भी गुजारिश करता रहूंगा, पहले भी किया हूं, आज भी करता हूं और आगे भी करता रहूंगा। ये गुजारिश है, मेरा अनुरोध है आप सबसे कि हमारा जो ये सीरीज चल रहा है वो आप कंटिन्यू देखा करो। इसलिए नहीं कि आप हमारे व्यूअर्स के रूप में आओ, इसलिए देखो क्योंकि आप खुद से एनसीईआरटी पढ़ नहीं पाओगे किताब लेकर के, मुझे पता है, ठीक है। अगर पढ़नी होती तो आज आप हमारे वीडियो देखने नहीं आते, पहले ऑलरेडी पढ़ गए रहते, ठीक है। दूसरी बात, जिस तरह से मैं पढ़ा रहा हूँ, अगर जो आप कंटिन्यू होंगे तो आपने पढ़ाने का तरीका मेरा देखा होगा कि मैं पहले क्या करता हूँ, खुद से उस पीडीएफ को, उस चैप्टर को पढ़ता हूँ, उसके बाद इस तरह से मैं हाईलाइट करता हूँ। हाईलाइट करने के बाद जहाँ पर जो कुछ समझाने की ज़रूरत होती है वो मैं समझाता भी हूँ। एक तरह से आप कह सकते हो कि आपको ये जो सीरीज चलाई जा रही है वो साइंस का फुल पैकेज है। जिस साइंस को पढ़ने के लिए आप अलग-अलग कोचिंग संस्थान ऑनलाइन ऑफलाइन हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार रुपये दोगे, वो आप मात्र एक घंटे आधे घंटे समय दे करके सौ दो सौ एम बी नेट ख़त्म करके आप इसको पढ़ सकते हो, ठीक है। तो कुछ और भी विचार है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, उसके बाद आपका क्लास आगे कंटिन्यू करेंगे। दो मिनट का मैं टाइम लूँगा आज। दोस्तों, मैंने एक कम्युनिटी पोस्ट डाला था, उस कम्युनिटी पोस्ट और जब क्लास 7 की आखिरी वीडियो जो थी चैप्टर नंबर 18, उसमें भी मैंने आप सबसे सजेशंस मांगा था। तो बहुत सारे लोगों का कमेंट में आया, वो अच्छा लगा देख करके। कुछ का सजेशन, जैसे एक एमडी रिजवान या कोई थे, उनका सजेशन और भी बेहतर लगा। उनका सजेशन ये है कि डेली एक चैप्टर क्लास 8 का और एक चैप्टर क्लास 9 का, ठीक है, एक 8 का और एक 9 का, एक एक चैप्टर सुबह शाम दोनों क्लास को कंटिन्यू लिया जाए। ये विचार हमें अच्छा लगा। एक साथ ही उनका सुझाव था कि संडे के दिन, संडे के दिन जो है, आ, संडे के दिन क्या करना है कि 3 से 4 चैप्टर अगले क्लास यानी कि 10वीं क्लास को दो, 2 से 3 चैप्टर कवर किया जाए। तो, आ, रिजवान जी, मैं आपके एक बात से सहमत नहीं हूँ, बाकी एक बात से मैं सहमत हूँ कि मैं डेली आपको 8 और 9 का एक एक वीडियो तो प्रोवाइड करा दे सकता हूँ, लेकिन संडे को मैं क्या करता हूँ, जैसा कि आपको पता है कि मैं थोड़ा सा अब ड्यूटी हो जाता है तो आठ दस घंटे की ड्यूटी है, तो संडे को जो टाइम बचता है उसमें कुछ समय मिला कर के मिलने पर घर की साफ़ सफाई अकेला रहता हूँ तो करना होता है, कुछ कपड़े वगैरह धोना होता है वो हो जाता है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि मैं संडे के ही दिन आपके जो पीडीएफ जो हाईलाइट किए हुए आप देखते हैं वो मैं संडे के ही दिन टाइम निकाल के करता हूँ। तो संडे के दिन आप मुझे फ्री छोड़ दीजिए ताकि मैं भी अपना खुद का लाइफ जी सकूँ थोड़ा सुकून वाली, ठीक है। ऐसे मैं प्रयास करूँगा, ठीक है। अगर मेरा पीडीएफ पहले से कंप्लीट हो गया रहेगा और मेरे और कोई कपड़े वगैरह साफ़ सफाई का काम नहीं रहेगा तो मैं निश्चित ही आपको संडे को भी एक दो वीडियो प्रोवाइड कराऊँगा, ठीक है। लेकिन ऐसे जो है डायरेक्टली अगर आप प्रत्येक संडे को इस तरह से कहेंगे तो थोड़ा सा मैं आपसे क्षमा चाहूँगा, क्योंकि हमारी भी थोड़ी सी स्ट्रगल को आप समझो। जो लड़का आज छः बजे सुबह उठता है, आठ बजे तक में नहा धो कर के खाना पीना बना करके आठ बजे ड्यूटी एंट्री करता है, शाम में पाँच बजे आते हैं, फिर से एक घंटे रेस्ट करने के बाद आते ही मैं आपका छः बजे शाम में होते होते आपका वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ, ठीक है, जो कि करीब एक घंटे आधे घंटे की वीडियो आप देखते होगे, फिर अपलोड वगैरह करते करते डेढ़ घंटा करीब जाता है हमारा, ठीक ना। तो आप समझो हमारी बात को, <laughs> इसलिए संडे मुझे एक दिन के लिए आप माफ़ करो, ठीक है। बाकी और कुछ नहीं, मैं सुबह शाम सुबह की वीडियो जो आपको मिलती है ना, वो मैं सुबह छः बजे जब उठता हूँ तो आपका एक घंटे का वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ, शाम में छः बजे आता हूँ तो एक वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ। तो ये एक एक घंटे मैं सुबह शाम आपके लिए रखा हूँ, बाकी तो पूरी टाइम ड्यूटी करने में चली जाती है और डिफेंस की ड्यूटी कुछ ऐसा ही है, ठीक है। तो बाकी आपका जो एक सजेशन था कि एक क्लास नाइन का एक क्लास एट का, तो ये मैं कंटिन्यू करूँगा, ठीक है। शाम में सुबह में आपको एट का मिल जाएगा, शाम में आपको नाइन का मिल जाएगा। किसी दिन आगे पीछे हो जाए तो मैनेज कर लेना, बाकी ऐसे आपको मैं प्रयास करूँगा। जब इस तरह से आप कमेंट करते हो ना तो मुझे एक उत्साह मिलता है कि नहीं मुझे कुछ करना चाहिए, हमारे भरोसे कुछ लोग बैठे हुए, मैं ज़्यादा को नहीं कहता लेकिन कुछ लोग जो है हमारे भरोसे बैठे हुए जो हमारे साथ जुड़ करके आगे पढ़ाई कर रहे हैं। तो ये बहुत हो गई बात, आपका सजेशन हमें बहुत अच्छा लगा, हम इस पर ज़रूर काम करेंगे। आज आप क्लास एट का पहला चैप्टर पढ़ो, फिर अगला वीडियो जो है वो आज भी जैसे कि ये जो क्लास अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो मैं शाम में रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है। तो आज रात में मैं क्लास नाइन वाला पीडीएफ को हाईलाइट कर लूँगा, तो जा कर के क्या हो जाएगा, कल सुबह मैं नाइन वाला एक रिकॉर्ड कर दूँगा, मतलब आगे पीछे थोड़ा बहुत करके आप मैनेज कर लेना, क्लास एक एक आपको मिलता रहेगा, ठीक है। अगर आप <laughs> रिजवान आप देख रहे हो तो आप हमें सहमत होकर के कमेंट भी कर देना, और आप सभी लोग जो देख रहे हैं वो भी हमें कमेंट में बता देना कि हाँ मैं सहमत हूँ।
आइए अब हम बहुत आपका टाइम ले लिए, क्योंकि टाइम लेना ज़रूरी था, क्योंकि अब जो है हम क्लास एट शुरू कर रहे हैं, यानी कि दो क्लास हमारा समाप्त हो गया, क्लास एट। यहाँ से अब आपकी जिम्मेदारी बढ़ जाती है। जिम्मेदारी क्या बढ़ती है कि अब यहाँ से आपको थोड़ा और पेशेंस रख करके इस वीडियो को देखना होगा, क्योंकि यहाँ से जैसे जैसे क्लास ऊपर जाएगा आपके सवाल और आपके विचार कठिनाइयों से भरता जाएगा, तो उसको आप समझने का प्रयास करेंगे, याद करने का प्रयास करेंगे, अपना सेल्फ नोट्स बनाने का प्रयास करेंगे। बाकी पीछे के सभी क्लास की पीडीएफ जो है आपको टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप में डाल दिए गए हैं, तो आप वहाँ से जा कर के उसको डाउनलोड कर लेंगे। अब हम फाइनल चलते हैं अपने चैप्टर की ओर। अब बीच में कोई बातचीत नहीं होगी, आप अपना अपना जो भी है वो काम करेंगे। और शुरू करने से पहले आपको पता ही है क्या करना है। वीडियो को पहले आप शेयर करके आइए। आप ये काम नहीं करते हैं तो मुझे बुरा लगता है, ठीक है। व्यूज आप लोग नहीं बढ़ा रहे हैं, देख रहे हैं सौ दो सौ लोग जो आ, देख पाते हैं वीडियो। ये ठीक है कि आप देखते पूरा हो, जो भी सौ पचास लोग देख रहे हैं वो देख पूरा रहे हैं, ये पता चल रहा है मुझे, एल्गोरिदम बता रहा है, लेकिन नए लोग नहीं जुड़ रहे हैं। ये आपका काम है कि आप नए लोगों तक इसको पहुंचाइए। चलिए अब हमारा चैप्टर है वन क्लास एट का, जिसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे फसल उत्पादन एवं प्रबंधन। फसल उत्पादन और प्रबंधन के बारे में हम क्या क्या जानेंगे, तो आपको पता होगा कि हमारा पढ़ाने का तरीका क्या है कि हम उन सभी चीज़ों को नहीं पढ़ाते जो आपके काम का नहीं है, हम वही पढ़ाते हैं जो इस पीडीएफ में हाईलाइट किया हुआ है, हमने खुद इसको हाईलाइट किया है, तो हम वही पढ़ाएंगे, क्योंकि हमें पता है पढ़ने के बाद कि आपके लिए क्या ज़रूरी है। तो आइए देखते हैं। कहता है आप पढ़ चुके हैं कि सभी जीव सजीवों को भोजन की आवश्यकता होती है, पौधे अपना भोजन स्वयं बना सकते हैं। क्या आपको याद है कि हरे पौधे अपना भोजन किस प्रकार संश्लेषित करते हैं? मनुष्य सहित सभी जंतु भोजन बनाने में असमर्थ हैं, तो जंतुओं के भोजन का स्रोत क्या है? ये आपसे सवाल पूछ रहा है। फिर कहता है परंतु हम भोजन ग्रहण ही क्यों करते हैं? मतलब सवाल है कि हम आखिर भोजन खाते क्यों, हमको ज़रूरत ही क्यों है? तो आप जानते ही हैं कि सजीव भोजन से प्राप्त ऊर्जा का उपयोग विभिन्न जैविक प्रक्रम जैसे पाचन, श्वसन एवं उत्सर्जन के संपादन में करते हैं। हम अपना भोजन पौधा अथवा जंतु या दोनों से ही प्राप्त करते हैं। हम हमारा जो भोजन है वो कहाँ से प्राप्त होता है? पौधा और जंतु दोनों से प्राप्त होता है। और करेक्टर में याद रखेंगे ये बूझो है, बूझो क्या सोच रहा है, कह रहा है क्योंकि हम सभी को भोजन की आवश्यकता होती है, अतः हम अपने देश में के इतने अधिक लोगों को भोजन किस प्रकार उपलब्ध करा सकते हैं, ये बूझो का सवाल है। पहेली कह रही है, ये पहेली है कि भोजन का बड़े स्तर पर उत्पादन करना आवश्यक होता है। एक विशाल जनसंख्या को भोजन प्रदान करने के लिए इसका नियमित उत्पादन, उचित प्रबंधन एवं वितरण आवश्यक है। यानी कि हमारी जो जनसंख्या है उसके अनुसार भोजन का प्रबंधन करना हमारा सबसे बड़ा दायित्व है। अब है कृषि पद्धतियाँ।
लगभग दस हज़ार ईस्वी पूर्व तक मनुष्य घुमंती थे, घुमंतु थे। वे एक स्थान से दूसरे स्थान तक भोजन एवं आवास की खोज में समूह में विचरण करते रहते थे। वे कच्चे फल और सब्जियां खाते थे और उन्होंने भोजन के लिए जंतुओं का शिकार करना प्रारंभ किया। कालांतर में खेती कर चावल, गेहूं एवं अन्य खाद्य पदार्थ फसलों को उत्पादित कर सके। इस प्रकार कृषि का प्रारंभ हुआ। कृषि का प्रारंभ इस प्रकार से होता है। ठीक है, धीरे धीरे करके ये सभी प्रक्रिया दोहराई जाती है। अब आगे देखते हैं, कहता है कि जब एक ही किस्म के पौधे किसी स्थान पर बड़े पैमाने पर उगाए जाते हैं तो उसे फसल कहते हैं। फसल क्या है? फसल क्या है? तो जब एक ही किस्म का के पौधे किसी स्थान पर बड़े पैमाने पर उगाए जाते हैं तो उसे फसल कहा जाता है। ठीक है, जैसे कि फसल के बारे में आप बहुत कुछ जानते होंगे, लेकिन ये कहता है कि भारत एक विशाल देश है। यहाँ ताप, आर्द्रता और वर्षा जैसी जलवायु परिस्थितियाँ एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में भिन्न है। ठीक है, भारत के अंतर्गत जो जलवायु है वो अलग-अलग तरीके से है। मतलब अलग-अलग तरीके से कहने का मतलब ये है कि हर एक क्षेत्र में, चाहे उत्तर भारत हो, दक्षिण भारत हो, पूरब हो, पश्चिम हो, सभी जगह अलग-अलग जलवायु परिस्थितियों के अनुसार वहाँ होती है। कहता है कि विविधताओं के आधार पर फसलों को मोटे तौर पर हम दो वर्ग में बांटते हैं। एक को कहते हैं खरीफ फसल और एक को कहते हैं रबी फसल। यहाँ से आपका सवाल हमेशा पूछा जाता है, तो इसके परिभाषा, इसका समय और इसका उदाहरण ये सभी याद रखेंगे। तो पहला कहता है खरीफ फसल कि वह फसल जिन्हें वर्षा ऋतु में बोया जाता है खरीफ फसल कहलाता है। भारत में वर्षा ऋतु सामान्यतः जून से सितंबर तक होती है। धान, मक्का, सोयाबीन, मूंगफली, कपास ये सभी खरीफ फसल है। तो यहाँ पर जो हमने तीन जगह अंडरलाइन किया है ये तीनों इंपॉर्टेंट है। पहला क्या कि खरीफ फसल जो वर्षा ऋतु में बोया जाता है। खरीफ फसल किस महीने के अंतर्गत बोया जाता है? तो जून से सितंबर के आसपास में बोई जाती है। खरीफ फसल के उदाहरण कौन-कौन से हैं? तो यहाँ पर ये पांच उदाहरण हैं और यही पांच उदाहरण आपसे अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। कौन-कौन सी? एक धान, मक्का, सोयाबीन, मूंगफली और कपास। मक्का जो मकई जिसको आप बोलते हैं और मूंगफली जो बादाम होता है उसे हम मूंगफली बोलते हैं। तो धान, मक्का, सोयाबीन, मूंगफली, कपास ये सभी खरीफ फसल है। खरीफ फसल वर्षा ऋतु के समय जून से सितंबर महीने के अंतर्गत बोया जाता है। दूसरा आता है हमारा रबी फसल। रबी फसल जो कि शीत ऋतु, शीत ऋतु यानी कि जाड़े का समय, अक्टूबर से मार्च तक, अक्टूबर से मार्च तक में उगाई जाने वाली फसलें रबी फसल कहलाती है।
रबी फसल के अंतर्गत गेहूं, चना, मटर, सरसों और अलसी। अलसी हम तीसी को बोलते हैं, ठीक है, अलसी जो है तीसी को बोलते हैं, वो देखे होंगे काला काला तिकोना सा रहता है, उसको हम अलसी बोलते हैं। तो रबी फसल शीत ऋतु के अंतर्गत अक्टूबर से मार्च के बीच में, और गेहूं, चना, मटर, सरसों, अलसी ये सभी रबी फसल है, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप पहले से इसको जानते होंगे, हमें ज़्यादा परेशान करने की ज़रूरत नहीं। अब आता है आधारिक फसल पद्धतियाँ। क्या है आधारिक फसल पद्धतियाँ? तो बूझो कह रहा है धान को शीत ऋतु में क्यों नहीं उगाया जा सकता? तो पहेली कह रही है कि धान को बहुत अधिक पानी की आवश्यकता होती है, अतः इसे केवल वर्षा ऋतु में ही उगाते हैं। वर्षा ऋतु में ही धान को क्यों उगाते हैं? क्योंकि ये पानी अधिक खोजता है। अब जो फसल उगाने के लिए जो किसान होते हैं वो अलग-अलग समय पे अलग-अलग तरह के काम करते हैं। उसके लिए क्या है कि कृषि पद्धति अपनाई जाती है। तो ये कृषि पद्धति क्या है जो आगे दिया गया है, तो यहाँ देखिए कौन-कौन सी प्रक्रिया द्वारा हम अपने कृषि को कर सकते हैं। तो पहला, पहले हम मिट्टी को तैयार करते हैं, फिर बुआई करते हैं, फिर उसमें खाद और उर्वरक देते हैं, फिर सिंचाई करते हैं, फिर खरपतवार से उसकी सुरक्षा करते हैं, तब कटाई करते हैं, तब भंडारण करते हैं। ये सीक्वेंस जो है आपको याद रखना है, ये से क्रमानुसार याद रखना है। कैसे फसल को किस तरह से तैयार किया जाता है, वहाँ से शुरू से लेकर लास्ट तक की, यानी कि बुआई से लेकर के भंडारण तक की प्रक्रिया को आपको याद रखना है। तो जैसे ही किसी भी फसल को खेतों में बोया जाता है तो बोने के लिए सबसे पहले हम मिट्टी तैयार करते हैं। मिट्टी तैयार करने का मतलब है हम हल जला चलाते हैं, यानी कि जोतते हैं, खोदते हैं। दूसरी काम क्या करते हैं, जैसे मिट्टी तैयार होता है उसके बाद हम उसमें दाना छींटते हैं, जिसे हम बुआई बोलते हैं, बोना बोलते हैं। जब बुआई हो जाता है तो उसके साथ खाद और उर्वरक यानी कि खाद डालते हैं। खाद डालने के बाद कुछ समय बाद हमें पानी की ज़रूरत होती है तो सिंचाई करते हैं। जब फसल थोड़ी थोड़ी जब तैयार होना शुरू होता है तो तैयार होने के बाद उसमें घास फूस अलग अलग तरह के खरपतवार हो जाते हैं, तो उससे बचाने के लिए हम खरपतवार को निकालते हैं। जब हमारी फसल पूरी तरह तैयार हो जाता है तब उसको हम खेतों में काटते हैं और काट करके जब उसको हम घर पर ले आते हैं तो उसका हम भंडारण करते हैं। ये प्रक्रिया पूरी तरह से कुल सात तरह की प्रक्रिया है। इन सात प्रक्रिया से गुजर करके, इन सात चरणों से गुजर करके हमारा एक फसल तैयार होता है। कैसे? पहले हम मिट्टी तैयार करेंगे, फिर बुआई करेंगे, फिर खाद और उर्वरक देंगे, फिर सिंचाई करेंगे, फिर खरपतवार से सुरक्षा करेंगे, तब कटाई करेंगे, तब भंडारण करेंगे। तो ये सात इसका क्रमागत रूप याद रखेंगे। आइए अब हम देखते हैं मिट्टी तैयार करना, यानी कि मिट्टी को अब हम कैसे और क्यों तैयार करते हैं उसके बारे में जानना है, जो कि आप भली भांति जानते हैं। यानी कि अब जो आगे के जो पॉइंट आएंगे वो इसी तरह के सात पॉइंट आएंगे। मिट्टी तैयार करना, फिर बुआई करना, फिर खाद उर्वरक देना, फिर सिंचाई करना, फिर उसके बाद खरपतवार से बचाना, तब कटाई करना, तब भंडारण करना। ये सात प्रक्रिया हम अभी पढ़ने वाले हैं और इम्पॉर्टेंट होगा।
कहता है कि फसल उगाने से पहले मिट्टी तैयार करना प्रथम चरण कहलाता है, और ये पूछा भी हुआ है सवाल, और पूछा भी जाता है कि फसल उगाने के लिए पहला चरण क्या होता है। तो फसल उगाने का पहला चरण है मिट्टी तैयार करना। मिट्टी को पलटना तथा इसे पोला बनाना कृषि का अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य है। पोला मतलब होता है मुलायम बनाना, मतलब उसको खोदना। इससे जड़ें भूमि में गहराई तक जा सकती है, मतलब पोला बनाने से क्या होता है, जड़ें भूमि में गहराई तक जा सकती है। पोली मिट्टी में गहराई में धसी जड़ें भी सरलता से श्वसन कर सकती है। पोली मिट्टी किस प्रकार पौधों की जड़ों को सरलता से श्वसन करने में सहायक है, इसके बारे में जानते हैं। कहता है कि पोली मिट्टी मिट्टी में रहने वाले केचुआ और सूक्ष्मजीवों की वृद्धि करने में सहायता करती है। जो पोली मिट्टी होता है, मतलब खुदी हुई मिट्टी, जुती हुई मिट्टी जो होती है, वो वहाँ पर मौजूद केचुआ और सूक्ष्मजीव को वृद्धि करने में सहायता करता है। यह जीव किसानों के मित्र हैं। केचुआ और सूक्ष्मजीव जो है किसान के मित्र है, क्योंकि यह मिट्टी को और पलटकर पोला करते हैं तथा ह्यूमस बनाते हैं। परंतु मिट्टी को पलटना और पोला करना क्यों आवश्यक है, ये भी सवाल है। तो सवाल ये है कि मिट्टी में खनिज, जल, वायु तथा कुछ सजीव होते। पिछली कक्षा में आप पढ़े हैं और इसके बारे में मैंने पढ़ाया भी है क्लास सिक्स सेवन में। और ये भी एक किन्हीं का कमेंट था कि सर आप जैसा कि बार बार बोलते हैं कुछ भी आता है तो कि पिछले क्लास को आपने पढ़ा है, <laughs> पिछले चैप्टर को पढ़ा है। हाँ, ये मैं बार बार बोलता हूँ कि आपको पिछले चैप्टर और पिछले क्लास देखना चाहिए, तभी वहाँ से एक दूसरे से लिंक होता है, ठीक है। तो उससे क्या होता है कि आपका एक रिदम बनता है कि हाँ हमने इस चीज़ को पढ़ा था, तो रिकॉल भी होता है और एक दूसरे से कहानियाँ जुड़ते जाती हैं, ठीक है। यही एक दो कमेंट जो अच्छे <laughs> थे, अच्छा लगा देख करके आप लोग का, ठीक है। इसी तरह से कुछ कुछ कमेंट करते रहिए, हमें भी अच्छा लगता है, है ना। तो हम क्या कह रहे थे कि आपने पिछली कक्षाओं में पढ़ चुके हैं कि मिट्टी में खनिज, जल, वायु तथा कुछ सजीव होते हैं। इसके अतिरिक्त मृत पौधे एवं जंतु भी मिट्टी में पाए जाने वाले जीवों द्वारा अपघटित होते हैं। इस प्रक्रम में मृत जीवों में पाए जाने वाले पोषक मिट्टी में नियुक्त होते हैं। यह पोषक पौधों द्वारा अवशोषित किए जाते हैं। मतलब ये कहना चाह रहा है कि हम मिट्टी को क्यों पोला बनाते हैं, तो मिट्टी को पोला बनाने के कारण क्या है कि उसमें खनिज पाया जाता है, जल, वायु और कुछ सजीव पाया जाता है, जो क्या करता है कि मिट्टी में पाए जाने के कारण मिट्टी को अपघटित करता है। जब मिट्टी को अपघटित करता है तो उसमें जो मृत जीवी यानी मरे हुए जो पौधे होते, जंतु होते हैं, वो पोषक के रूप में मिट्टी में मिल जाते हैं और ये पोषक को पौधे क्या कर लेता है, अवशोषित कर लेता है। इसलिए मिट्टी को क्या किया जाता है, पोला बनाया जाता है। क्योंकि ऊपरी परत के कुछ सेंटीमीटर की मिट्टी ही पौधे की वृद्धि में सहायक है। इसे उलटने पलटने और पोला करने से पोषक पदार्थ ऊपर आ जाते हैं और पौधे इन पोषक पदार्थों का उपयोग कर सकते हैं। अतः मिट्टी को उलटना पलटना एवं पोला करना फसल उगाने के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। क्लियर।
अब आगे देखते हैं, कहता है कि मिट्टी को उलटने पलटने एवं पोला करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो जुताई कहलाती है। मिट्टी को उलटने पलटने की और पोला करने की प्रक्रिया को हम जुताई कहते हैं। और जुताई कैसे करते हैं? तो हल से करते हैं, कुदाल से करते हैं, अब तो और वो क्या बोलते हैं एलिवेटर वगैरह आ गए हैं जुताई करने के लिए। वो कहता है कभी-कभी जुताई से पहले खाद दी जाती है, इससे जुताई के समय खाद मिट्टी में भली भांति मिल जाती है। बुआई से पहले खेत में पानी दिया जाता है। बुआई से पहले खेत में पानी दिया जाता है। कभी-कभी ज़रूरत के अनुसार जुताई से पहले भी खाद को दिया जाता है। अब यहाँ है कृषि औजार। तो देखो कृषि औजार के बारे में मैं हम यहाँ पे चर्चा नहीं करेंगे, बस आप ये तीन नाम याद रख लीजिए, हल, कुदारी एवं कल्टीवेटर, ये सभी कृषि औजार है जो आपको कभी-कभी समय पे प्रयोग होता है। अब कल्टीवेटर क्या है? तो कल्टीवेटर वही जुताई का एक ट्रैक्टर के रूप में काम होता है जो श्रम और समय दोनों को बचाता है। कल्टीवेटर का काम क्या है? श्रम और समय दोनों को बचाता है। अब आता है बुआई, यानी कि दूसरा जो हमारा पॉइंट है बुआई। बुआई क्या है कि बुआई फसल उत्पादन का सबसे महत्वपूर्ण चरण है। सबसे महत्वपूर्ण चरणों में बुआई सबसे महत्वपूर्ण है। बोने से पहले अच्छी गुणवत्ता वाले साफ एवं स्वस्थ बीजों का चयन किया जाता है। किसान अधिक उपज देने वाले बीजों को प्राथमिकता देता है। कौन? किसान जो है अच्छे बीजों को, हर कोई चाहेगा कि हमारी फसल अच्छा हो तभी तो हम आ, कुछ कर सकते हैं, ठीक है। आगे अब है बीजों का चयन। बीजों का चयन, ये पहेली कुछ देख रही थी, वो उसकी माँ जो थी वो एक बर्तन में कुछ पानी डाल कर रही थी और कुछ मिनट बाद कुछ बीज पानी के ऊपर तैरने लगे। मुझे आश्चर्य हुआ कि कुछ बीज पानी के ऊपर क्यों तैरने लगे, तो वो बताई कि आ, मतलब जो हल्के बीज यानी ख़राब बीज होता है वो ऊपर तैरने लगता है, जो अच्छे बीज होता है वो नीचे बैठ जाता है। तो यही है, ठीक है, यहाँ पर और कुछ नहीं है। ये सीड ड्रिल है। सीड ड्रिल के अंतर्गत क्या होता है कि ऊपर पूरे ये जो बकेट है इसमें बकेट में डाल दिया जाता है पूरी बीज को, एक एक करके इस पाइप से जो है धीरे धीरे बीज लाइन बाय लाइन गिरता जाता है, ठीक है, वही है सीड ड्रिल। और क्या है यहाँ पे कह रहा है कि पौधे को अत्यधिक घने होने से रोकने के लिए बीजों के बीच उचित दूरी होना अत्यंत महत्वपूर्ण है। यानी कि जो हम मान लिया जाए ऐसे ऐसे करके हम चारों तरफ कर दिए तो ये क्या होगा, वो सब एक दूसरे से चिपक जाएगा, सबको एक पोषण नहीं मिल पाएगा। तो हम क्या करते हैं, लाइन बाय लाइन पौधे को एक सीक्वेंस में रोपते हैं, है ना। तो इससे क्या होता है कि उसको अत्यधिक भोजन और पोषण मिल पाता है। इससे क्या होता है तो इससे पौधे को सूर्य का प्रकाश, पोषक एवं जल पर्याप्त मात्रा में प्राप्त होता है। अधिक घनेपन को रोकने के लिए कुछ पौधों को निकालकर हटा दिया जाता है। अब हमारा पॉइंट है खाद एवं उर्वरक मिलाना। तो खाद एवं उर्वरक मिलाना क्या है कि वे पदार्थ जिन्हें मिट्टी में पोषक स्तर बनाए रखने के लिए मिलाया जाता है उसे हम खाद एवं उर्वरक कहते हैं। यानी कि वैसा पदार्थ जो पोषक स्तर को बना के रखता है मिट्टी का, उसे हम खाद एवं उर्वरक कहते हैं।
मिट्टी फसल को खनिज पदार्थ प्रदान करती है, ध्यान रखना है, मिट्टी फसल को खनिज प्रदान प्रदान करता है। यह पोषक पौधे की वृद्धि के लिए आवश्यक है। कुछ क्षेत्रों में किसान खेत में एक के बाद दूसरी फसल उगाता रहता है, खेत कभी भी खाली नहीं छोड़े जाते। तो ऐसा क्यों किया जाता है? तो कहता है फसलों के लगातार उगाने से मिट्टी में कुछ पोषकों की कमी हो जाती है। इस क्षति को पूरा करने हेतु किसान खेतों में खाद देते हैं। यह प्रक्रम खाद देना कहलाता है। अपर्याप्त खाद देने से पौधे कमज़ोर हो जाते हैं। अपर्याप्त मतलब ज़्यादा खाद देने से भी पौधे कमज़ोर हो जाते हैं। अब हम खाद के बारे में जानते हैं। तो देखिए जो इम्पोर्टेंट था उसको मैंने हाईलाइट किया है और जो इम्पोर्टेंट और मतलब थोड़ी सी कम इम्पोर्टेंट होता है उसको मैंने अंडरलाइन किया, ठीक है। पीडीएफ में आपको ये सारा मिल जाएगा। कहता है खाद, खाद एक कार्बनिक यानी कि जैविक पदार्थ है जो कि पौधों या जंतु अपशिष्ट से प्राप्त होता है। अब देखिए क्लास एट का चैप्टर नंबर अट्ठारह यानी कि आखिरी चैप्टर मैंने अपशिष्ट के बारे में ही पढ़ाया था, जिसके अंतर्गत कार्बनिक अपशिष्ट के बारे में भी बताया था। और कार्बनिक अपशिष्ट के अंतर्गत मैंने बताया था खरपतवारनाशी, पीड़कनाशी, मलमूत्र, यूरिया, ये सभी जो है अमोनिया, ये सभी क्या था हमारा कार्बनिक पदार्थ था। अभी जस्ट चैप्टर अट्ठारह क्लास एट में सेवन में बताया, ठीक है। तो वीडियो भी आप जा कर के पीछे देखेंगे। कहता है खाद एक कार्बनिक जैविक पदार्थ है जो कि पौधों या जंतु अपशिष्ट से प्राप्त होती है। किसान पादप एवं जंतु अपशिष्टों के गड्ढे में डालते हैं तथा इसका अपघटन होने के लिए खुले में छोड़ देते हैं। अपघटन कुछ सूक्ष्म जीवों द्वारा होता है। अपघटित पदार्थ खाद के रूप में उपयोग किया जाता है। आप कक्षा सिक्स में वर्मी कंपोस्टिंग अथवा केचुए द्वारा खाद तैयार करने के विषय में पढ़ चुके हैं। वर्मी कंपोस्ट और केचुए के बारे में हमने पढ़ाया था क्लास सिक्स के अंतर्गत, तो आप जा कर के उसे ज़रूर देखें। प्लेलिस्ट पूरी प्रॉपर बनाया हुआ है, आप अगर नहीं पढ़ रहे, नहीं देख रहे तो मैं क्या कर सकता हूँ बताओ, कुछ नहीं कर सकते आपको। अब यहाँ देखिए कहता है उर्वरक रासायनिक पदार्थ है जो विशेष पोषकों से समृद्ध होते हैं। वे खाद से कैसे भिन्न हैं? उर्वरक का उत्पादन फैक्ट्री में किया जाता है। ध्यान देना है खाद और उर्वरक में अंतर क्या है। उर्वरक वो है जिसे हम फैक्ट्रियों में तैयार करते हैं, मतलब अलग-अलग तरह के केमिकल मिला करके, जबकि जो खाद होता है वो हमारे अपशिष्ट पदार्थों से मिला करके वो गड्ढों में भर दिया जाता है और वो उसको हम बनाते हैं खाद के रूप में। जैसे आप गोबर देखे होंगे और भी जो अपशिष्ट कचरा वगैरह होता है उसको मिला करके हम खाद तैयार करते हैं, ठीक है। तो उर्वरक क्या है, एक तरह का रासायनिक पदार्थ है, जबकि खाद क्या है, कार्बनिक पदार्थ है। अंतर दोनों याद रखेंगे। खाद कार्बनिक पदार्थ है जबकि उर्वरक रासायनिक पदार्थ है।
करें कि उर्वरक को हम फैक्ट्री में तैयार करते हैं। उर्वरक के कुछ उदाहरण हैं जैसे urea, ammonium sulphate, super phosphate, potash, NPK। ये अक्सर पूछा जाता है। सबसे सर्वोत्तम उर्वरक कौन सा है? तो NPK, N for nitrogen, P for phosphorus, K for potassium. उसके अलावा urea, ammonia sulphate, super phosphate, potash, ये सभी उर्वरक के रूप में काम आता है। और ये सभी हमने बहुत यूज किया है। यूज करने का मतलब कि खेतों में छिड़कने के लिए। पापा खेती में खेत करने जाते हैं जब, तो धान के समय में, गेहूं के समय में पहले बोरा का बोरा, दो चार बोरा खाद ले आते हैं मार्केट से। उसके बाद हम लोग जाते हैं कठौती में बोरा में खाद लेकर के खेत में, और वहाँ पे उसको पापा छिड़कते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, ये सभी खाद अगर आप किसान परिवार से आते होंगे तो आपको इन सभी चीज़ों को समझाने बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब कहता है कि इनके उपयोग से, यानी कि उर्वरक के उपयोग से किसानों के गेहूं, धान तथा मक्का जैसी फसलों की अच्छी उपज प्राप्त करने में सहायता मिली है, परंतु उर्वरकों के अत्यधिक उपयोग से मिट्टी की उर्वरता में कमी आई है। यह जल प्रदूषण का भी स्रोत बन गए हैं। अतः मिट्टी की उर्वरता बनाए रखने के लिए हमें उर्वरक के स्थान पर जैविक खाद का उपयोग करना चाहिए अथवा दो फसलों के बीच में खेत को कुछ समय के लिए बिना कुछ उगाए छोड़ देना चाहिए। खाद के उपयोग से मिट्टी के गठन एवं जल अवशोषण क्षमता में वृद्धि होती है, इससे मिट्टी में सभी पोषकों की प्रतिपूर्ति हो जाती है। तो याद रखना है कि खाद के उपयोग से मिट्टी के गठन और जल अवशोषण क्षमता में वृद्धि होती है। अब यहाँ पर है कि पिछली, पिछली कक्षाओं में आप राइजोबियम बैक्टीरिया, राइजोबियम बैक्टीरिया के विषय में पढ़ चुके हैं। राइजोबियम के बारे में मैंने क्लास सिक्स के अंतर्गत चैप्टर में पढ़ाया था और क्लास सेवन के चैप्टर वन में पादप में पोषण में भी पढ़ाया था। तो राइजोबियम जो है बैक्टीरिया के विषय में पढ़ चुके हैं। यह फलीदार लेग्यूमिनस पौधे की जड़ों की ग्रंथिकाओं में पाया जाता है और वायुमंडलीय नाइट्रोजन का स्थिरीकरण किया जाता है। और ये सवाल अक्सर पूछे जाते हैं और अब पीछे भी पूछे गए हैं, आगे भी पूछे जाएंगे कि वायुमंडलीय नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए पौधों में कौन सा वो होता है, तो राइजोबियम बैक्टीरियम होता है। और राइजोबियम बैक्टीरियम ज़्यादातर कहाँ पाए जाते हैं, तो दलहनी या फलीदार पौधों में पाए जाते हैं। या फिर कुल की बात कर लें तो लेग्यूमिनस कुल के अंतर्गत राइजोबियम बैक्टीरिया पाया जाता है। क्लियर। अब यहाँ पर देखो उर्वरक और खाद में अंतर दिया गया है, ये जान लेते हैं एक बार। उर्वरक क्या है और खाद क्या है। तो उर्वरक क्या है कि एक मानव निर्मित लवण है। उर्वरक का उत्पादन फैक्ट्री में होता है। उर्वरक से मिट्टी को ह्यूमस प्राप्त नहीं होता, ये इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। उर्वरक से मिट्टी को ह्यूमस प्राप्त नहीं होता है। उर्वरक में पादप पोषक जैसे कि नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटेशियम एन पी के प्रचुरता में होते हैं।
अब खाद की बात करें तो खाद एक प्राकृतिक पदार्थ है जो गोबर एवं पौधे के अवशेष के विघटन से बनाया जाता है। खाद खेतों में बनाई जा सकती है, खाद को हम खेत में भी बना सकते हैं। खाद से मिट्टी की ह्यूमस प्रचुर मात्रा में प्राप्त होती है। खाद में पादप पोषक तुलनात्मक रूप से कम होते हैं। तो ओवरऑल यहाँ से आपको जो याद रखना है, तीसरा पॉइंट आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना है कि उर्वरक में से मिट्टी में ह्यूमस प्राप्त नहीं होता, जबकि खाद से मिट्टी में ह्यूमस प्राप्त होता है। कुछ खाद के लाभ हैं, वो अगर आप चाहें तो पढ़ सकते हैं कि जैविक खाद उर्वरक की अपेक्षा अधिक अच्छी मानी जाती है। इसका मुख्य कारण है कि इससे मिट्टी की जलधारण क्षमता में वृद्धि होती है, यानी कि खाद डालने से मिट्टी जो है ज़्यादा जल को सब शोषित करता है। खाद जो है मिट्टी भुरभुरी एवं सरंध्र हो जाती है खाद से, जिसके कारण गैस विनिमय सरलता से होता है। खाद से मित्र जीवाणुओं की संख्या में वृद्धि हो जाती है, मित्र जीवाणु मतलब केचुआ, और खाद से जैविक खाद से मिट्टी का गठन सुधर जाता है, मिट्टी जो होता है वो सुधर जाता है। अब आता है हमारा सिंचाई। सिंचाई क्या है? तो जीवित रहने के लिए प्रत्येक जीव को जल की आवश्यकता होती है। पौधे की वृद्धि एवं परिवर्धन के लिए जल का विशेष महत्व है। पौधे की जड़ों द्वारा जल का अवशोषण होता है, जिसके साथ खनिजों और उर्वरकों का भी अवशोषण होता है। पौधों में लगभग नब्बे प्रतिशत जल होता है, ध्यान रखना है, पौधों में लगभग नब्बे प्रतिशत जल होता है। जल आवश्यक है क्योंकि बीजों का अंकुरण शुष्क स्थिति में नहीं हो सकता। बीजों का अंकुरण जो है शुष्क स्थिति में नहीं हो सकता, मतलब सूखा में नहीं हो सकता, इसलिए कहता है जल में घुले हुए पोषक का स्थानांतरण पौधे के प्रत्येक भाग में होता है। यह फसल की पाले एवं गर्म हवा से रक्षा करता है। जो जल है वो पौधों को पाला और गर्म हवा से रक्षा करता है। स्वस्थ फसल वृद्धि के लिए मिट्टी की नमी को बनाए रखने के लिए खेत में नियमित रूप से जल देना आवश्यक है। निश्चित अंतराल पर खेत में जल देना ही सिंचाई कहलाता है। क्या है? निश्चित अंतराल पर जल देना खेतों में सिंचाई कहलाता है। और सिंचाई का समय एवं बारंबारता फसलों, मिट्टी और ऋतु से भिन्न होता है, याद रखना है। समय जो है सिंचाई का वो कब किस फसल में कैसे देना है वो ऋतु, मिट्टी और फसल पर डिपेंड करता है। गर्मी में पानी दाने की देना जरूरी ज़्यादा होता है, ठंडे में कम होता है, इस तरह से, ठीक है। अब सिंचाई के स्रोत है तो ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। कुआं, जलकूप, नलकूप, ये सभी क्या है? कुआं, न जलकूप, तालाब, झील, नदी, बांध, नहर, ये सभी जल के स्रोत हैं। अब यहाँ देखो सिंचाई के पारंपरिक तरीका, ये है मोट, ये शब्द पूछा हुआ, ठीक है, कि मोट क्या है, तो सिंचाई का तरीका है मोट। ये है चेन पंप, ये है ढेकली और ये है रहट, ठीक है, ये वाली रहट है। इसमें देखो मैं कौन सा चलाया हूँ, मैं बताऊँ, हमने ये वाला चलाया है मोट को, अपने यहाँ बस उपछना बोलते हैं, ठीक है। बाल्टी डालते थे, पानी निकालते थे, वहीं पे नाली बना हुआ रहता था। आ, मतलब ये ज़्यादा बड़े खेती के लिए नहीं, सब्जी वगैरह उगाने के लिए किए हैं। कुआँ से पानी उठाते थे, उसमें पलटते थे और वो पानी धीरे धीरे जाता था, फसल पड़ जाता था। उसके बाद एक कौन सा, ये लाठा कुड़ी हमारे यहाँ बोलता है, ये ढेकली जो है ना, ये ढेकली हमारे यहाँ लाठा कुड़ी बोलता है। ये जो नीचे भारी है और ये आगे में लंबा रस्सी बाल्टी कुएँ में जाता है। ये बाल्टी को, रस्सी को पकड़ के हम नीचे की ओर करते हैं, पानी भरते हैं और रस्सी छोड़ देते हैं तो पीछे जो वजन ये लटका रहता है ये खुद उसको ऊपर उठा लेता है। तो हमें खींचने की ज़रूरत नहीं पड़ती, सिर्फ डालने की ज़रूरत पड़ती थी कुआँ में। तो इसको लाठा कुड़ी बोलते थे, जो यहाँ पर ढेकली के रूप में जाना जाता है। ये काम तो मैंने नहीं किया है, बैल वगैरह से होता था, ये वाला किया नहीं है, करते देखा है लोगों को, ठीक है। और बैल से हमने क्या किया है, दमाही। दमाही समझते हैं, धान गेहूं वगैरह जो होता है ना, उसको चूड़ने के लिए, अनाज बाहर करने के लिए बैल को लगाया जाता था। अब तो ट्रैक्टर आ गया है, पहले बैल से ही ऐसे होता था। तो ये वाला काम भी मैंने किया है, दमाही वाला, ठीक है, जिसको दमाही बोलते हैं। आइए, तो यहाँ पर क्या है कि सिंचाई के कुछ पारंपरिक तरीका है, मोट यानी घिरनी, चेन पंप, ढेकली, रहट। रहट को याद रखिएगा, रहट भी पूछा हुआ। रहट क्या है, तो उत्तोलक तंत्र है, रहट को भी याद रखना है, ठीक है। और अब तो वर्तमान में डीजल इंजन, विद्युत इंजन सब कुछ आ गया है। अब है सिंचाई की आधुनिक विधियाँ, तो इसके बारे में हम क्या जानते हैं, तो कहता है छिड़काव तंत्र, स्प्रिंकलर सिस्टम। कहता है इस विधि का उपयोग असमतल भूमि, कहाँ पर असमतल भूमि के लिए किया जाता है, जहाँ पर जल कम मात्रा में उपलब्ध है। उधर पाइप यानी कि नली के ऊपरी सिरों पर घूमने वाले नोजल लगे होते हैं। खास करके अगर आप इधर क्या बोलते हैं एमपी के आसपास कभी ट्रेन से सफ़र करेंगे, महाराष्ट्र में पूना जाता था तो भी देखता था कि वो आसपास के खेतों में ना ये स्प्रिंकलर लगा होता था, फसल में हल्का हल्का धीरे धीरे पानी घूम घूम करके जाता था। तो स्प्रिंकलर का प्रयोग हम कहाँ करेंगे, असमतल भूमि, जहाँ पर ज़मीन बराबर ना हो, ठीक है, पहाड़ी एरिया में, और जहाँ पर पानी की कम मात्रा हो वहाँ पर हम इसका प्रयोग करते हैं। फिर है ड्रिप तंत्र, ड्रिप सिस्टम। इस विधि में जल को हम बूंद बूंद करके सीधे पौधे के जड़ में ही गिराते हैं, इसको हम ड्रिप तंत्र कहते हैं। ये और भी बेहतर है, इसको याद रखना, सवाल पूछा हुआ है, ड्रिप तंत्र, ठीक है। और फलदार पौधे, बगीचा एवं वृक्षों को पानी देने का यह सर्वोत्तम तरीका है। इस पौधे को बूंद बूंद करके जल प्राप्त होता है और इस विधि में जल बिल्कुल व्यर्थ नहीं होता, अतः यह जल की कमी वाले क्षेत्रों के लिए वरदान है। जहाँ पर जल की कमी होता है वहाँ पर हम ड्रिप तंत्र का भी प्रयोग करते हैं।
फिर है खरपतवार से सुरक्षा। तो खरपतवार से सुरक्षा के लिए कहता है कि खेत में कई अन्य अवांछित पौधे प्राकृतिक रूप से फसल के साथ उग जाते हैं। इन अवांछित पौधे को खरपतवार कहते हैं। खरपतवार हटाने को निराई कहते हैं। ये सवाल पूछा हुआ कि निराई क्या है, तो निराई खरपतवार हटाने की विधि निराई कहलाता है। निराई आवश्यक है क्योंकि खरपतवार जल, पोषक, जगह और प्रकाश के पर्दा की स्पर्धा कर फसल की वृद्धि पर प्रभाव डालते हैं। कुछ खरपतवार कटाई में भी बाधा डालते हैं तथा मनुष्य एवं पशुओं के लिए भी विषैले हो सकते हैं। अब कह रहा है कि खरपतवार को हटाने एवं उनकी वृद्धि को नियंत्रित करने के लिए किसान विभिन्न तरीके अपनाता है। फसल उगाने से पहले खेत जोतने से खरपतवार उखाड़ने एवं हटाने में सहायता मिलती है। इससे खरपतवार पौधे सूख कर मर जाते हैं और मिट्टी में मिल जाते हैं। खरपतवार हटाने का सर्वोत्तम समय उनमें पुष्पन एवं बीज, बीज बनने से पहले का होता है, ये याद रखना है। खरपतवार कब हटाया जाता है? जब वो पुष्प यानी कि फूल और बीज बनने लगता है तब उस समय हमें खरपतवार को हटाना जरूरी होता है, क्योंकि उसी समय पौधों को ज़्यादा पोषण की ज़रूरत होती है और अगर हम उस समय खरपतवार को नहीं हटाएंगे तो हमारा फसल अच्छा नहीं होगा। जिस तरह से मानव को जो महिलाएं होती है बच्चों को जन्म देने से पहले वो अपने आप को इतना मजबूत ताकतवर करती है, बहुत कुछ खाते पीते रहती हैं ताकि जब डिलीवरी का समय हो तो उनको कमजोरी महसूस ना हो और बच्चा को कोई इफेक्ट ना हो। तो जब से वो प्रेगनेंसी अवस्था में आती है तब से उनकी खास ध्यान रखा जाता है, खान पान सब कुछ। उसी तरह से हमें फसलों को उगाने के लिए भी खास तरीके से ध्यान रखना होता है। कहता है खरपतवार पौधों को हाथ से जड़ सहित उखाड़ कर अथवा भूमि के निकट से काट कर समय समय पर हटा दिया जाता है। यह कार्य खुरपी या हैरो की सहायता से होती है। तो हैरो याद रखना है। हैरो क्या है? तो खरपतवार हटाने के लिए उपयोग किया जाने वाला औजार है। खुरपी तो सबको जानते ही होंगे। रसायनों के उपयोग से भी खरपतवार नियंत्रण किया जाता है, जिन्हें खरपतवार नाशी कहते हैं, जैसे टू फोर डी। ये बहुत पूछा जाता है, इसको अब आपको याद रखने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको पहले से याद है। खरपतवार नाशी के रूप में सबसे ज़्यादा टू फोर डी को पूछा जाता है और इसके छिड़काव से क्या होता है, खरपतवार पौधे मर जाते हैं परंतु फसल को कोई हानि नहीं होता है। अब आगे क्या है, कहता है जैसा पहले बताया गया है कि खरपतवार की वृद्धि समय तथा पुष्पन एवं बीज बनने से के पहले ही खरपतवार नाशी का छिड़काव करते हैं। अब आता है कटाई। कटाई जो है हमारा छठा नंबर का विधि है। कटाई कह रहा है कि फसल की कटाई एक महत्वपूर्ण कार्य है। फसल का पक जाने के बाद उसे काटना कटाई कहलाता है। कटाई के दौरान या तो पौधे को खींच कर उखाड़ लेते हैं अथवा उसे धरातल के पास से काट लेते हैं। एक अनाज फसल को पकने में लगभग तीन से चार महीने का समय लगता है। एक अनाज के फसल को बनने में और पकने में कितना समय लगता है? तो तीन से चार महीने का समय लगता है। कहता है काटी गई फसल से बीज या दानों को भूसे से अलग करना होता है, इसे थ्रेसिंग कहते हैं। जब आप उसको काट कर ले आते हो घर पे तो उसको अलग करने के लिए हम क्या करते हैं, थ्रेसिंग विधि का प्रयोग करते हैं बीजों को अलग करने के लिए।
कहता है यह कार्य कंबाइन मशीन द्वारा किया जाता है। चित्र 1.8 कहाँ है? ये देखो कंबाइन मशीन है, जिसको हमारे यहाँ हार्वेस्टर बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं? हार्वेस्टर। कहता है जो वास्तव में हार्वेस्टर और थ्रेसर का संयुक्त रूप है। देखिए, अच्छा मतलब ये जो कार्बाइन है, कार्बाइन एक अलग ही, कंबाइन जो है एक अलग ही मशीन है। मुझे लगा देख करके कि इसे ही हम हार्वेस्टर बोलते हैं, ये अलग ही मशीन है। कहता है जो कार्बाइन और हर थ्रेसर और हार्वेस्टर का मिश्रण है। छोटे खेत वाले किसान अनाज के दानों को फटक, फटक मतलब सूप वगैरह से जो करते हैं, फटक कर यानी कि बिनोई कर अलग करते हैं। आप इस, इस इसके विषय में कक्षा सिक्स में पढ़ चुके हैं, बिनोइंग के बारे में सही बात है, हमने कक्षा सिक्स में पढ़ाया था। अब पहेली का सवाल है कि कटाई के बाद कभी-कभी तने के टुकड़े खेत में ही रह जाते हैं, जिन्हें किसान जला देते हैं। पहले इन टुकड़ों को खेत में जलाने के कारण चिंतित है। वह जानती है कि इससे प्रदूषण होता है, इससे खेत में पड़ी फसल में आग लगने का खतरा भी है। ये जो प्रचलन है अब खास करके बहुत चल गया है, जब से हार्वेस्टर या कंबाइन आया है तब से ये प्रचलन बहुत चल गया। आप गांव में देखोगे तो ये प्रक्रिया खूब, जितने किसान होते हैं वो अपने खेत कटवाते हैं, उसके बाद उसमें आग लगा देते हैं। सरकार तरह तरह की रुकावट के लिए काम करता है, कानून लाता है, लेकिन ऐसा कोई सुनने वाला है नहीं। अब ये है कटाई पर्व। कटाई पर्व जो है तीन चार महीने के परिश्रम के बाद जब फसल कटने की अवस्था में आ जाता है तो उसको हम कटाई पर्व कहते हैं, ठीक है। और कटाई पर्व के रूप में कुछ कुछ त्यौहार मनाए जाते हैं, वो याद रखना है, जैसे पोंगल, बैसाखी, होली, दिवाली, नवन्या, बिहू। चलिए यहाँ से आपके लिए सवाल है, पोंगल त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? बैसाखी तो आप पंजाब में मना लोगे, ठीक है। होली, दिवाली सब जगह मनाया जाता है। नवन्या तो मुझे भी नहीं पता, आप एक बिहू बताओगे, ठीक है। पोंगल और बिहू दो आप बताएंगे, नवन्या मुझे भी नहीं पता है, ठीक है। अगर याद आएगा तो मैं कमेंट में डाल दूंगा, मतलब गूगल से ही देखेंगे, याद क्या आएगा जब कभी पढ़े ही नहीं। क्लियर? आप क्या क्या बताओगे? पोंगल और बिहू। और बैसाखी वगैरह तो हो ही गया। आगे चलते हैं। अब आता है भंडारण। भंडारण कुछ नहीं है, उत्पादन का भंडारण एक महत्वपूर्ण कार्य है। यदि फसल के दानों को अधिक समय तक रखना हो तो उसमें नमी, कीट, चूहा एवं सूक्ष्म जीवों से सुरक्षित रखना होगा। ताज़ा फसल में नमी की मात्रा अधिक होती है। यदि फसल के दानों बीजों को सुखाए बिना भंडारित किया गया तो उसके खराब होने अथवा जीवों द्वारा आक्रमण से वह अंकुरण के लिए अनुपयोगी हो जाते हैं। अतः भंडारण से पहले दानों को धूप में सुखाना आवश्यक है, जिससे उसकी नमी में कमी आ जाए। इससे उनकी कीट, पीड़क, जीवाणु एवं कवक से सुरक्षा हो जाती है। किसान अपनी फसल के उत्पाद का भंडारण जूट के बोरा, धातु के बड़े पात्र, बीन्स में करते हैं, परंतु बीजों का बड़े पैमाने पर भंडारण साइलो और भंडार गृहों में किया जाता है। ये याद रखिएगा। साइलो क्या है? तो ये बीजों के भंडारण की एक घर के जैसा होता है साइलो। अभी बिहार के अंतर्गत भी हाल फिलहाल में करंट में पढ़ा गया था कि पटना के आसपास में एक बहुत बड़ा साइलो स्थापित किया गया था। तो ये साइलो क्या है, साइलो में उसको ये देख लो, ये साइलो है बहुत सारा। और ये कौन बना है, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ भारतीय खाद्य निगम, एफसीआई बनाता है। और फिर क्या है कि नीम की सूखी पत्तियां घरों में अनाज के भंडारण में उपयोग की जाती है, याद रख लेंगे। फिर कह रहा है कि समुद्र के तटीय क्षेत्रों में रहने वाले लोग मछली का मुख्य आहार के रूप में उपयोग करते हैं, ठीक है। फिर कहता है इसी प्रकार घरों में अथवा फार्म पर पालने वाले पालतू पशुओं को उचित भोजन, आवास एवं देखभाल की आवश्यकता होती है। जब यह बड़े पैमाने पर किया जाता है तो इसे पशुपालन कहते हैं। पशुपालन क्या है, तो घर पर पालतू पशुओं को फार्म के रूप में पालना पशुपालन कहलाता है। मछली जो है स्वास्थ्य के लिए अच्छा आहार है। हमें मछली से कॉड लीवर तेल मिलता है जिसमें विटामिन डी अधिक मात्रा में होता है, याद रखना है। मछली का कॉड लीवर जो है विटामिन डी का स्रोत है। तो ये हुआ चैप्टर वन समाप्त। अब हम जानते हैं कि प्रमुख शब्द हमने क्या क्या पढ़ा और आपने क्या सीखा वो। इसके बाद बने रहिएगा, हम सवाल भी सॉल्व करेंगे ऑब्जेक्टिव को। तो इसमें प्रमुख शब्द हमने क्या क्या पढ़ा, तो कृषि पद्धति पढ़ा, पशुपालन पढ़ा, फसल, उर्वरक, भंडार गृह, कटाई, सिंचाई, खरीफ। अच्छा ये बताओ खरीफ फसल के बारे में, ये कब बोया जाता है, जून से सितंबर या अक्टूबर से मार्च? खरीफ फसल कब बोया जाएगा? जून से सितंबर, ठीक है। और खरीफ फसल के दो उदाहरण बताइए, कौन कौन सा? मक्का, मूंगफली, धान, और क्या था, क्या था, सोयाबीन, ये सभी क्या है, खरीफ फसल है। फिर खाद के बारे में पढ़ा, खाद क्या है, कार्बनिक है कि अकार्बनिक है? खाद कार्बनिक पदार्थ है जो कि हम बनाते हैं प्राकृतिक रूप से। हल के बारे में पढ़ा, रबी फसल, रबी फसल ये क्या, अब अक्टूबर से मार्च के बीच में, अक्टूबर से मार्च के बीच में। दो गो एग्जाम्पल बताइए इसका, रबी फसल का, जल्दी से। गेहूं, सरसों, तीसी, ये सभी। फिर बीज हो गया, साइलो हो गया, बहुत बड़े स्थान जहाँ भंडारण किया जाता है। बुआई हो गया, भंडारण हो गया, थ्रेसिंग हो गया, खरपतवार हो गया, खरपतवार नाशी, खरपतवार नाशी का एक नाम बताइए कौन सा, टू फोर डी, ठीक है। और फटकना जिसे हम बिनोइंग कहते हैं। अब यहाँ है कि आपने क्या सीखा, यानी कि इस पूरे चैप्टर के अंतर्गत आपने क्या सीखा। तो अपनी बढ़ती हुई जनसंख्या को भोजन प्रदान करने के लिए हमें विशिष्ट कृषि पद्धतियों को अपनाना होता है। किसी स्थान पर उगाए जाने वाले एक ही प्रकार के पौधों को फसल कहते हैं। भारत में फसलों को ऋतु के आधार पर दो वर्गों में बांटा गया है, रबी और खरीफ फसल।
जुताई करके मिट्टी तैयार करना और उसे समतल करना आवश्यक है। इस कार्य के लिए हल तथा पाटल का उपयोग किया जाता है। बीजों को उचित गहराई पर बोना तथा उनके बीच उचित दूरी रखना अच्छी उपज के लिए आवश्यक है। बीजों की अच्छी किस्म का चयन करके स्वस्थ बीजों को बोया जाता है। सीड ड्रिल की सहायता से बुआई की जाती है। सीड ड्रिल की सहायता से बुआई की जाती है। फिर है कि मिट्टी में पोषकों की समृद्धि और पुनः पूर्ति की आवश्यकता होती है, जिसे कार्बनिक खाद तथा उर्वरक के उपयोग, उर्वरक के उपयोग से किया जाता है। फसलों की नई किस्मों के आने से रासायनिक उर्वरकों के उपयोग में बहुत वृद्धि हुई। उचित समय एवं अंतराल पर फसल को जल देना सिंचाई कहलाता है। निराई से अवांछित एवं बिना उगाए पौधे को हटाया जा सकता है, जिसे खरपतवार कहते हैं। कटाई करते पकी हुई फसल को हाथों या मशीनों से काटना, दानों को भूसे से अलग करना थ्रेसिंग कहलाता है। बीजों को पीड़कों एवं सूक्ष्मजीवों से संरक्षित करने के लिए उचित भंडारण आवश्यक है। पशुओं को पालकर भी खाद्य पदार्थ प्राप्त किया जा सकता है, इसे पशुपालन कहते हैं। अब आता है हमारा अभ्यास। अभ्यास में चैप्टर वन में क्या कर, सॉरी मतलब क्वेश्चन नंबर वन है कि उचित शब्द छांट कर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यहाँ शब्द है तैरना, जल, फसल, पोषक और तैयारी। इन्हीं सभी पांच शब्दों से हमें पांच सवाल सॉल्व करना है। तो पहला है, एक स्थान पर एक ही प्रकार के बड़ी मात्रा में उगाए गए पौधों को क्या कहेंगे? फसल कहेंगे। ठीक है। फसल उगाने से पहले प्रथम चरण मिट्टी की तैयारी होती है। फसल उगाने से पहले प्रथम चरण मिट्टी की तैयारी होती है। क्षतिग्रस्त बीज जल की सतह पर तैरने लगेगा। चौथा है, फसल उगाने के लिए पर्याप्त सूरज का प्रकाश एवं मिट्टी से मिट्टी से जल एवं पोषक, जल एवं पोषक आवश्यक है। फसल उगाने के लिए पर्याप्त सूरज का प्रकाश एवं मिट्टी से जल एवं पोषक आवश्यक है। अब मिलान करते हैं। खरीफ फसल बताइए, खरीफ फसल कौन सा हो जाएगा? वही जो जून से सितंबर के बीच में है, धान मक्का। रबी फसल जो अक्टूबर से मार्च के बीच में, गेहूं चना मटर। रासायनिक उर्वरक, रासायनिक रासायनिक रासायनिक, तो रासायनिक उर्वरक में हो जाएगा यूरिया एवं सुपर फॉस्फेट। और कार्बनिक खाद में हो जाएगा पशु अपशिष्ट, गोबर, मूत्र एवं पादप अपशिष्ट। ठीक है, रासायनिक उर्वरक यूरिया, सुपर फॉस्फेट, ये सभी एनपीके। और कार्बनिक खाद में पशु अपशिष्ट, गोबर, मूत्र एवं पादप अपशिष्ट। अब निम्न के दो दो उदाहरण दीजिए। तो खरीफ फसल का दो दो उदाहरण तो यही है ना, धान मक्का। रबी फसल के यहाँ है ना गेहूं चना मटर। अब एक एक पैराग्राफ लिखना है, वो सभी आप लिखते रहो, हमारा काम नहीं है, मतलब आपका भी काम नहीं है, वो बच्चों के लिए सवाल है। चलिए, तो ये हुआ हमारा चैप्टर नंबर वन पूरी तरह से समाप्त, किसका? क्लास एट का। बाकी हम आपके सुझाव, आपके जो विचार है उस पर भी मैं विचार करके अब आपको अगला क्लास जो है क्लास नाइन का देने का प्रयास करूंगा। ठीक है, आप बस इसी तरह कंटिन्यू बने रहें, डेली दो वीडियो आपको सुबह शाम मिलते रहेंगे। बस आप अपना सपोर्ट प्यार यूं ही बनाए रखिएगा ताकि हमारा भी भला हो, हम तो आपका भला कर ही रहे हैं। तो अब क्या करना है, बस वही कि पढ़ते रहना है, पढ़ाते रहना है, घूमते रहना है, घुमाते रहना है, खाते रहना है, खिलाते रहना है, खेलते रहना है, खिलाते रहना है, लेकिन आपका सबसे पहला काम पढ़ते रहना है। तो इन्हीं शब्दों के साथ मिलते हैं हम अगले चैप्टर में नए जोश और नए उमंग के साथ। अभी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जाते जाते वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और नए हैं तो सब्सक्राइब करें। जय हिंद।